क्रूड के लगातार बढ़ते भाव और उत्पादन कम रहने के अनुवान से गौर में जोड़दार तेजी देखने को मिल रही है NCDX पर गौर गम जून 2015 के हाईपर कारवार कर रहा है वहीं 17 अगस्त को लाँच के दो महीने के वीथर गौर एक्स में 30 फीज़दी की जोड़दार तेजी देखने को मिल चुकी है हाला कि कीमतों में जोड़दार तेजी से गम के एक्सपोर्ट में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है जून 2015 के हाई पर गौर गम का भाव नजर आ रहा है NCDX पर भाव 11,000 के पार निकला है तीन महीने के अंदर गौर गम में लगबग 72 फीज़दी का उचाल देखने को मिल चुका है 17 अगस्त को लाँच हुए अब तक गौर एक्स में 30 फीज़दी भागा है गौर के भाव क्रूड के भाव बढ़ने से तेज हो रहे हैं हाजीर में मजबूत मांग से कीमतों को भी सपोर्ट मिलता नजर आ रहा है भाव बढ़ने से एक्सपोर्ट में थोड़ी गिरावट देखने को मिली है मही चालू सीजन की बात करें तो चालू सीजन में गौर का उतपादन लबख 35 लाग बोरी संभाव है मही 2-3 सालों में उतपादन घटकर आधा रहे गया है भाव कम मिलने से किसानों का रुजान भी घटा था इसलिए किसानों का रुजान मुंफुली और कॉटन में बढ़ गिया है